नमस्कार जन्मत की पुकार में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि कैसे बड़ती बहंगाई ने आम लोगों को टमाटर की कीमतों के साथ साथ सबजीयों के कीमतों पर भी बड़ा असर डाला है हाल हमें टमाटर की कीमतों में तेजी देखी जा रही है पिछले सबताह तक टमाटर का दाम प्रती किलो 10 से 20 रुपए तक ही था लेकिन अब वह 100 रुपए प्रती किलो पार कर चुका है यहां तक कि टमाटर की आपोर्ती इतनी कम हो गई है कि राज्थानी भूपाल में टमाटर सामा नितह बंध हो गए हैं इस परिस्तिती में टमाटर बैंगलूरू और राजस्थान से लाए जा रहे हैं टमाटर की मेंगाई के कारण हरी सबजियों के भाववी बढ़ गए हैं और इसके परिणाम सुरू ग्रोहिणियों के रसोई खर्ज पर भी असर पढ़ रही है इन दिनों हरी सबजियों के कीमति आस्मान चू रही है और बहुत से गरिब परिवारों की थाली में हरी सबजियां उबाले जाने वाले भोजन के लिए उप्लब्द नहीं हो रही है टमाटर को छोड़कर अन्य सबजियों के दामों में भी वृद्धे हुई है जब हम टमाटर के दामों की बात करते हैं तो मध्यप्रदेश राज्य में टमाटर सबसे महंगा भिक रहा है मध्यप्रदेश में टमाटर का दाम 100 रुपे प्रती किलो से उपर है जोटकी राजस्थान में इसकी कीमत 80-100 रुपे प्रती किलो है महिने पहले तक किसानों को अच्छे भाव मिलने के कारण से कुछ किसान टमाटर को सड़क किनारे फैक रहे थे लेकिन जब मध्यप्रदेश में किसानों के पास टमाटर के फसल समाप्त हो गई तो इसका असर टमाटर के दामों में अचानक उच्छाल आने की रूप में दिखाई दिया है जिन किसानों के पास टमाटर की उचित मात्रा है उन्हें इस बढ़ते हुए दामों में बहुत फायदा हो रहा है इसके साथ टमाटर की कमी से जुड़ी बातों को लेकर बाजार एवं किसान संगठनों में चिंता भी जगी हुई है सरकार को इस मुद्दे पर गंबीरता से ध्यान देने की आवशकता है ताकि टमाटर और अन्य महेंगी सबजियों के दामों को संभाला जा सके और जनता को आराम से उचित मात्रा में सबजियां मिल सके तो ऐसे में जो करहा के किलो टिमाटर खरीदार अब वो खरीदारी में आपको कमी देखाई होगी जी आपका नाम प्यूर भाई अचानक से टिमाटर के अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कि रुपया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें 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 कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और ख़बरों के साथ नमस्कुराइब